के बारे में बहुत से लोग इस माइक्रोफोन के बारे में जानते होंगे आप यहां पर देख सकते हो बोया का यह माइक्रोफोन है और मैंने इसको पर्चेस किया है एमेजोन से वह भी 740 रुबे का आज की इस वीडियो में बात करेंगे के बारे में कितनी noise को आपकी रिमूग कर देता है या फिर आपके लिए अच्छा रहेगा या नहीं रहेगा देखिए सबसे पहले तो यार मैं बता दू हर यूट्यूबर इस माइक को यूज करता है ठीक है बाद में चलके जब माइक को बदलता वह अलग बात लेकिन वाल पको दिखाओंगा कि इसको आपको खरीदना चाहिए नहीं करिना चाहिए सबसे पहले बात कर दूए इसके साथ मुझे पड़ी हुई है तो यहाँ पर देख सकते हो आपको दिखेगा नहीं पर यहां पर पसकर आप तो आपको बताूंगा और यहां पर देख सकतो को यार आए कि इस तरीके बंग राट करें अब नर् 서ber आटाए जो के येिश थोस्ट और इस तरीके से त GWT प्रहुत Auch जील या सरह न कैमर्स सब्सक्राइब हम आप इसाथ कम कारें अब में यहांड limited वह में के ऎूंशन की दो और बात करते हैं अब देखिए आप पर उपर जो है कैमरे के लिए होता है और नीचे जो है स्मार्टफोन के लिए तो इसमें अभी मैंने सेल नहीं डाला हूँ क्योंकि स्मार्टफोन में इसको यूज कर रहा हूं तो अब आगा आगे बात करते हैं तो अब इसको ठीक है मैं अपने mobile phone पर लगा के दिखाता हूं और इसकी quality कैसे आती है वो चेक करते है वैसे मेरा mobile का बहुत बढ़िया है फिर भी मैंने इसको खरीदा हुआ है आप देखेगा quality में बहुत सा difference आ जाएगा तो guys यह आवाज आप सुन रहे हो बोया by M1 microphone से इस microphone से आप इस आवाज को सुन रहे हो तो यह आवाज में आपने बहुत सा difference देखा होगा बहुती बढ़िया microphone है मैं recommend करूंगा आपने ले लेना चाहिए पर यार इधर उदर से मत लीजिएगा बैदार से GSD Pro का आपने खरीदना है मैं description में link दिया है वहाँ से खरीदेगा sound की बात करूं इधर उदर की sound बिल्कुल नहीं आएगी बहुती clear voice आएगी आप तक और description में link दिया हुआ है और देखेगा आप सुन सकते है और quality किती बड़ी आ रही है पहले जब मैं बोल ला था और आप जो बोलना हूं इसमें बहुत चाह डिफरेंस आ रहा है ठीक है सबसे बड़ा डिफरेंस तो आ रहा है मेरा mobile का microphone है मैंने जसकी बताया हुआ था वैसे जो आप खरी सकते हो तो वीडियो कैसा लगा है जरू से बताइएगा एक कमेंट कीजिएगा लाइक और शेयर कीजिएगा थैंक्स पॉर वाचिंग